हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रदीप और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल ADP Unboxing. तो भाई आज एक नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे स्प्लेंडर बाइक का clach plate. स्प्लेंडर का हीरो की हंड्रेड सीसी की जितनी भी बाइक होगी सभी में clach plate सेम लगता है, चाहे वो बी एस फोर हो या बी एस सिक्स हो, चाहे बी एस थ्री हो। Passion Pro, H F Deluxe, Splendor plus, Splendor Pro सभी में सेम clach plate लगता है। अगर आप एम के कंपनी की clach plate ख़रीदते हैं तो काफ़ी ज़्यादा सस्ते पड़ेगी, हीरो कंपनी की clach plate ख़रीदते हैं तो काफ़ी ज़्यादा महंगी पड़ेगी। तो ज़्यादा देर न करते वीडियो करते हैं स्टार्ट और मिलते हैं आपको अनबॉक्सिंग में। तो जैसा कि देख पा रहे हैं दोस्तों, हमने एम के कंपनी की दो clach plate लिया है। ये हमारी हो गई 2024 की न्यू पैकिंग की clach plate और ये हमारी पुरानी पैकिंग 2023 की मॉडल की पैकिंग की clach plate है। तो और ये हमारी हो गई पुरानी clach plate जो कि एकदम ख़राब हो गई है clach plate. अगर आपकी बाइक में clach plate बार बार ख़राब होता है तो आपकी बाइक की राइडिंग या गलत हो रही है, या आप बाइक को क्लच में चला रहे हैं, या आपकी बाइक की क्लच केबल ख़राब हो गई है। बहुत से भाई लोग क्लच में स्कूटर की जो तार आती है उसको डलवा लेते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है बाद में उनको। और धीरे धीरे एक समय ऐसा आ, आ जाता है कि उनकी बाइक की clach plate ख़राब हो जाती है। clach plate अगर ख़राब हो जाए तो यहाँ पर ये जो लेदर लगा रहता है एकदम से घिस जाता है। अगर आपकी बाइक की clach plate ख़राब हो जाती है तो आपको कौन-कौन सी परेशानी झेलनी पड़ सकती है। आपकी बाइक में किक सही से लगेगा नहीं, किक मारोगे तो आप स्लिप कर जाएगा, स्टार्ट नहीं होगा। अगर आपकी बाइक की clach plate ख़राब हो जाती है तो आप चाहे जितने भी स्टिलेटर खींचे आपकी बाइक का pickup बनेगा ही नहीं जब तक ले आप clach plate चेंज नहीं करवा लेते हैं। और स्प्लेंडर में टोटल चार clach plate लगते हैं, एक दो तीन चार। ये हमारी बेकार वाली clach plate है जो हमने दिखाने के लिए लिया है कि किस प्रकार से ख़राब होती है। ये जो इसका मटेरियल है यहाँ पर ही धीरे धीरे घिस जाता है जब आपकी बाइक क्लच में चलती है या गलत तरीके से आपकी बाइक की ड्राइविंग होती है तो ये धीरे धीरे यहाँ से घिस जाती है और एक समय ऐसा आ जाता है कि आपकी बाइक में किक भी नहीं लगेगा और आपकी बाइक स्पीड भी नहीं बनाएगी, चाहे जितना भी थ्रोटल खींच लें या स्टिलेटर चाहे जितना भी खींच लें। तो ये रही हमारी एम के कंपनी की clach plate. ये हमारी नई पैकिंग की हो गई clach plate और ये हमारी पुरानी पैकिंग की हो गई clach plate. सबसे पहले हम नई पैकिंग की clach plate की अनबॉक्सिंग करते हैं। तो यहाँ पर एम के की ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पर लिखा है extra torque, better pickup, long clutch life, smooth gear change. और हम इसको अनबॉक्स करते हैं जल्दी से।
और इसको देखते हैं। तो इसमें कुछ इस प्रकार से पन्नी में पैक रहती है। एम के की एम के की न्यू पैकिंग में आई है अभी जल्दी में। तो हम इसको जल्दी से फाड़ लेते हैं। तो यहाँ पर कुछ इसमें ऑयलिंग किया गया है पहले से ही। टोटल इसमें चार क्लच प्लेट रहते हैं। हीरो की हंड्रेड सीसी की जितनी भी बाइकें हैं सभी में चार ही क्लच प्लेट लगता है। इसको आप अपाची में भी लगा सकते हैं, लेकिन उसमें pickup थोड़ा कम आएगा और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी का है। यहाँ पर इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है तीन फरवरी 2024 और ये एम आर पी है इसकी दो सौ बाईस रुपये। और यहाँ पर लिखा है हीरो स्प्लेंडर सी डी डॉन और यहाँ पर कुछ इस प्रकार के आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर कुछ इस प्रकार के और देखते हैं इस साइड में कुछ लिखा है या नहीं। तो यहाँ पर भी एम के ऑटो क्लच लिखा आपको मिल जाता है। इस साइड देखते हैं तो यहाँ पर भी एम के लिखा आपको मिल जाता है। और हम इसको रखते हैं साइड में। अब आते हैं अपनी पुरानी पैकिंग के क्लच प्लेट के ऊपर। तो यहाँ पर भी एम के की ब्रांडिंग आपको मिल जाती है और यहाँ पर क्लच की फ़ोटो यहाँ पर बनी है और हम इसको जल्दी से अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसकी क्वालिटी कैसी है, सेम है या कुछ अंतर है। तो जल्दी से हम इसको अनबॉक्स करते हैं। तो ये रही हमारी एम के की क्लच प्लेट, जो कि इस प्रकार से पन्नी में पैक थी और अब इस प्रकार से नई पैकिंग में इस प्रकार से अब आ रही है क्लच प्लेट। ये हमारी नई पैकिंग की क्लच प्लेट हो गई और ये हमारी पुरानी पैकिंग वाली क्लच प्लेट है। हम इसको जल्दी से दिखाते हैं आपको। तो हमने इसको पन्नी से अलग कर लिया है। तो यहाँ पर इस प्रकार से देखने को आपको मिलता है। ये हमारी हो गई पुरानी पैकिंग की क्लच प्लेट, जो कि इस प्रकार से है। और यहाँ पर ये हमारी नए पैकिंग की क्लच प्लेट हो गई, जो कि इस प्रकार का है। इसमें ऑयलिंग किया गया है और ये सूखी है, इसमें ऑयलिंग नहीं किया गया है और दोनों सेम है। देखते हैं कुछ अंतर है क्लच प्लेट में या सेम है। तो इसमें सेम देखने को मिलता है, कोई ज़्यादा अंतर नहीं है दोनों क्लच प्लेट में और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अगर आप हीरो में क्लच प्लेट ख़रीदते हैं तो 400 के करीब मिल जाएगा, तीन सौ नब्बे रुपये के करीब आपको मिल जाएगा। अगर आप एम के कंपनी की क्लच प्लेट ख़रीदते हैं तो काफ़ी ज़्यादा सस्ता पड़ेगा और काफ़ी ज़्यादा pickup बढ़िया होता है इसका। तो दोस्तों ये रही हमारी एम के की क्लच प्लेट के ऊपर वीडियो। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी और दिन नई अनबॉक्सिंग में, तब तक के लिए गुड बाय।